अन्रादा वेदिक अस्ट्रालोजी में आप सबका अभिनान आज हम पूर्वागुनिन नक्षित्र की कमजोरियों पर बात करेंगे लेकिन उससे पहले आप सबका धनेवाद कि आपने हमारे यूट्यूब और स्पाटिफाइ चैनल को लाइक शेयर सिस्क्राइब किया और वहाँ पर अपने कॉमेंट्स और सुझाफ लिखे यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर करें और बेल आइकन याद से दबाएं ताकि आपको अप्डेट्स निरंदर बिलती नहीं पूर्वफालगुनी नक्षत्र एक ऐसा नक्षत्र है जो हमें धन के साथ साथ जीवन में बहुत सारी सिक्षा कला आदी का भी योगदान देता है तो फिर क्या इसमें कोई बुरे पाइंस नहीं होंगे जरूर उसकी भी अग कमजोरिया है क्योंकि हर नक्षत्र में हम कमजोरिया देख सकते हैं तो पूर्वफालगुनी नक्षत्र की कमजोरी क्या-क्या है? सबसे पहले यदि हम देखें, तो पूर्वफालगुनी का जो नक्षत्र है, वहाँ self-indulgence, यानि की मन-माजी होना, वो एक बहुत बड़ी कमजोरी है. पूर्वफालगुनी नक्षत्र में यदि किसी का कोई ग्रह हो, तो वो व्यक्ति विशेश या फिर उस ग्रह से related संबंदी जो व्यक्ति हैं, वो व्यक्ति जो हैं, वो बहुत मन-माजी होते हैं, वो अपने हिसाब से चलना पसंद करते हैं, अपने समय अनुसार काम करना पसं नहीं आता, फिर वो जो भी काम करते हैं, उसके लिए आपको शायद उनको दो बार, तीन बार बोलना पड़े, या उनका मन देखकर फिर आपको काम करें, तो वो काम उनको अच्छा लगता है, दूसरा, कि ये बहुत लेजी होते हैं, आलस ये इनमें बहुत होता है, तो को कोई भी काम करने के लिए, ये पहले सोचते हैं, अभी करें की ना करें, मानसिक आलस ता, जिसको हम कहेंगे, वो भी उनमें बहुत होती है, इसी के लिए बहुत बार आप देखेंगे कि ये कुछ प्राप्त करने जाते हैं, उसमें उनको लंबा अंतराल लग जाता है, खास प्राप्ती आलस के मारे बहुत सारी चीजें करना छोड़ देता है, नहीं करता, जबकि उसको वो शायद सारी चीजें आती भी होंगी, यदि आपके बच्चे के चार्ट में भी शनीस नक्षत्रम हैं, या इसको देख रहे हैं, तो आप उनको धीरे से समझा कर, तो आप ब बहुत competitive होते हैं, अब यहाँ यदि मंगल बैठ जाएं, यह सूर्य बैठ जाएं, तो उनको हमेशा यह बना रहता है कि मैं जो भी काम करूँ, मैं उस शेत्र में सबसे अच्छा बलूँ, क्योंकि उनको अपने जीवन में एक उचाई पे पहुँचना है, जो कि यह उत्तर करती हैं, और आपको ambitious बनाते हैं, और इसी के कारण आप दोस्त भी नहीं बना पाते हैं, क्योंकि आप जिस शेत्र में काम करते हैं, उसमें वहाँ आप इतने competitive हो जाते हैं, कि आप सब को पीछे छोड़के आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं, competition अच्छा है क्योंकि वो जी भी हमें रखना चाहिए, last but very important is कि इन लोगं का जो है, कहीं बहार relationship होना बहुत common बात होती है, तो खासकर आप देखिए दि शुक्रिया गुरू इस नक्षत्र में हैं, तो वो लोग जो है, वो बहार relationship रख सकते हैं, इसका एक बहुत सटीक उधारन जो है, वो है संजय का, उनका जो शुक्र है, वो इस नक्षत्र में विद्यमान है, और संजय दैट, वोने कुद अपने मुझ से बूला है, कि उनके 300 से अधिक relation रहे दे हैं, तो आप देखते हैं कि हर नक्षत्र जो है, अपने अपने साथ, अपनी बहुत सारे good points और कुछ कमजोरियां लेकर आता है, आप हमें लिख कर बताइए कि आपको अगली बार कौन से नक्षत्र की कमजोरियां जाने हैं, फिर मिलेंगे, तब तक के लिए धेने बाद,